आदिल, मिस आदिल, क्या है ये नौटंकी? और क्या बोल रही थी वो? sherlyn chopra को फोड़ दूंगी, उसको लटका दूंगी। अबे ए चर्बी की दुकान चल, मेरे सामने बस खड़ा होकर दिखा कि अगर पीड़ित महिला को अपना अपनी शिकायत दर्ज करनी हो तो वो मेकअप का इस्तेमाल ना करे, ऐसा कोई रूल है, नियम है? क्या ये लोग rakhi sawant के समर्थक हैं? मैंने आ, कुछ आ, मीडिया वालों के ज़रिए ये जाना है कि rakhi sawant को बहुत दिक्कत हो रही है मुझसे और आ, मेरे पुलिस चौकी पर जाकर उनके भाई मीटू आरोपी साजिद खान के ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज करने से। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई पीड़ित महिला पुलिस चौकी पर जाकर अपने मोलेस्टर के ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज करती है तो क्या इससे किसी और को आपत्ति होनी चाहिए या नहीं? हाँ, मोलेस्टर के ख़ानदान वालों को, मोलेस्टर के करीबी दोस्तों को आपत्ति हो सकती है, लेकिन क्या यह गलत है? गलत है क्या? हाँ, अगर हम इंसाफ की गुहार लगाने पुलिस चौकी न जाएं तो कहाँ जाएं? हाँ, rakhi sawant के घर जाएं, उससे ये निवेदन करें कि वो हमें इंसाफ दिलाए? शर्म आनी चाहिए उसे। एक महिला होते हुए पीड़ित महिलाओं के प्रति वो सहानुभूति नहीं दिखा सकती है। हाँ, महिला है ना, है कि नहीं? या इस पर भी सवाल पैदा हो सकता है। अजीब बात है ये। अरे वो इकतीस किलो मेकअप लगाती है, क्या हमने कभी कोई सवाल खड़ा किया? क्या हमने पूछा वो इतना मेकअप क्यों थोपती है? अपने गंजे सर को छुपाने के लिए हेयर एक्सटेंशंस और विग का इस्तेमाल करती है, हमने कभी पूछा आप ऐसा क्यों करती हैं? हर तीन चार महीने अपने बॉयफ्रेंड्स बदलती है, हमने कभी पूछा आप ऐसा क्यों करते हैं? हर छः महीने अपना पति बदलती है, हस्बैंड बदलती है, हमने कभी पूछा आप ऐसा क्यों करती हैं? नहीं। क्यों नहीं पूछा? क्योंकि उसकी लाइफ है, उसकी मर्जी। लेकिन जब कोई पीड़ित महिला पुलिस चौकी जाती है उसके भाई मीटू आरोपी साजिद खान के खिलाफ एफ I R दर्ज कराने या शिकायत दर्ज करने, तो उसे दिक्कत होती है, उसकी जलने लगती है। तो क्या किया जाए बताइए, क्या किया जाए? बरनौल भेजा जाए उसके घर पर? हद है, इनफ is enough. पता है हम सबको कि rakhi sawant दुनिया की नंबर वन अटेंशन सीकर है, इस बात में कोई दोहराई नहीं है, लेकिन एक लिमिट होती है हर चीज की, एक लिमिट होती है।
अरे अगर हम पुलिस के पास न जाएं तो किसके पास जाएं अपनी शिकायत लेकर? और बात यहां पर सिर्फ sherlyn chopra की नहीं हो रही है, बात उन तमाम पीड़ित महिलाओं की हो रही है जिन्होंने हिम्मत करके मीडिया के सामने आकर अपना बयान दिया, अपना अनुभव साझा किया। उनके नाम पता है ना आपको? Saloni Chopra, Simran Suri, Rachel White, Mandana Karimi, Ahana Kumra, Karishma Upadhyay, Jiah Khan, Dimple Paul, Rani Chatterjee, Kanishka Soni, ये कुछ नाम है जो मैं आपको सुना रही हूं। ऐसे कई महिलाएं हैं जिन्होंने डर के मारे, शर्मिंदगी की वज-, शर्मिंदगी की वजह से सामने आकर अपना अनुभव साझा नहीं कर पाए। तो rakhi sawant को समझना चाहिए कि बात यहां पर सिर्फ sherlyn chopra की नहीं हो रही है। वो कहती है अरे sherlyn chopra तो जिस्म की नुमाइश करती है। तो बहन आप क्या करते हो? चर्बी की नुमाइश करते हो ना? अरे sherlyn chopra तो अंग प्रदर्शन करती है। तो आप क्या करते हो? बदसूरती का प्रदर्शन करते हो। हमारा संविधान ये नहीं कहता कि अगर कोई महिला अंग प्रदर्शन करती है तो इसका मतलब वो रजामंद है, बिल्कुल नहीं। जिस्म नुमाइश करना रजामंद होना बिल्कुल नहीं है, उसको समझना चाहिए। Nudity does not tantamount to consent. लेकिन नहीं, दिमाग से पैदल है वो औरत, समझती नहीं है। अरे हर आए दिन sherlyn chopra पुलिस चौकी जाती है, हाँ, यौन शोषण का खिला-, यौन शोषण के खिलाफ शिकायत दर्ज करने। हर तीन चार महीने आप अपने बॉयफ्रेंड्स नहीं बदलते। हमने कभी कुछ बोला? चुप रहते हैं हम ये सोचकर कि आपकी जिंदगी है, आपकी मर्जी चलनी चाहिए आपकी जिंदगी में। लेकिन हम जब इंसाफ की गुहार लगाने जाते हैं आप हम पर चढ़ जाते हैं। क्यों? आप कह रहे हैं कि आपके भाई साहब मीटू आरोपी साजिद खान निर्दोष हैं, बेकसूर हैं, तो फिर जांच पड़ताल होने दो ना, दिक्कत क्या है? जांच पड़ताल होने दो, कानूनी कार्रवाई होने दो। लेकिन नहीं, ये ऐसी है, वो वैसी है, ये अपना जिस्म दिखाती है। अरे भाई, मैं आप सबसे पूछती हूँ, अगर कोई महिला अपना जिस्म दिखाती है तो क्या इसका मतलब ये है कि वो रजामंद है? इसका मतलब ये है कि उसके साथ बलात्कार किया जाए? क्या इसका ये मतलब निकलता है? दिखाइए आप, वहां पर महिलाएं खड़ी हैं, वो सर ऐसे करके बोल रहे हैं नहीं, इसका ये मतलब नहीं निकलता है।
बेवकूफ, नालायक, छिचोरी है वो एक नंबर की। अरे अटेंशन के लिए और भी कई तरीके होते हैं अटेंशन पाने के लिए।
वेल, और भी लोग आपके ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं, उनके ऊपर आप क्या कहना चाहोगी? आज तक तो हमने कभी देखा नहीं था, लेकिन आपका पुतला वगैरह भी जला रहे हैं और कह रहे हैं कि ये आज इनका आँख खुला है, इतने टाइम तक तो नहीं खुला था।
अरे बाबा, उन सभी दिमाग से पैदल लोगों से कहो कि दिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने एक जजमेंट पास किया था एम जे अकबर वर्सेस प्रिया रमनी के केस में, ठीक है। तो कोर्ट ने यह कहा कि एक पीड़ित महिला कई दशक बाद भी अपने यौन शोषण के अनुभव के बारे में बता सकती है, अपने इस अनुभव को साझा कर सकती है वा, वारदात के कई दशक बाद भी। इसका मतलब ये नहीं कि अरे बहुत टाइम हो गया ना तो रहने दो, जाने दो, जो हो गया सो हो गया। नहीं, जब जागो तब सवेरा। आज कई साल बाद हिम्मत पैदा हुई है आप लोगों से बात करने के लिए। आज कई साल बाद हिम्मत पैदा हुई है पुलिस चौकी जाकर मी टू आरोपी साजिद खान के खिलाफ एफ I R दर्ज करने के लिए, शिकायत दर्ज करने के लिए। तो आप कह रहे हैं अरे पहले आप कोमा में थे क्या, बेहोश थे क्या? नहीं, पहले डरे हुए थे, अब जाकर हिम्मत पैदा हुई। अरे साजिद खान कोई छोटा मोटा नाम है क्या? फराह खान का भाई है। और फराह खान कोई छोटी मोटी हस्ती है क्या? सलमान खान और शाहरुख खान की चहीती हैं। तो ऐसे बड़े बड़े लोगों के खिलाफ हम कैसे जा सकते हैं? तब हिम्मत नहीं थी, आज हिम्मत पैदा हुई। अच्छा, आज हिम्मत पैदा हो गई, ये हिम्मत कहाँ से आई? मीटू मूवमेंट के चलते ये हिम्मत पैदा हुई। दो हज़ार अठारह में मीटू मूवमेंट शुरू हुआ था ना भारत देश में। तो जब अनेक महिलाएं आगे आकर अपना अनुभव साझा करने लगी, बताने लगी कि देखो हमारे साथ भी ऐसा हुआ है और हम भी शिकार बने थे, हम फलाना के पास गए और फलाना ने हमारे साथ गलत किया, ज्यादती की, ज़बरदस्ती की, तब जाकर हमें एहसास हुआ कि कसूरवार हम नहीं हैं। तब जाकर पता चला कि अरे मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे साथ और भी कई पीड़ित महिलाएं हैं। तब जाकर हिम्मत पैदा हुई।
वेल, सलमान खान का भी जिक्र किया है कल rakhi sawant ने, आप क्या कहना चाहेंगे? वो बोल रहे थे कि मेरे भाई के बारे में भी ये वो आरोप लगा रही है।
अरे उस चर्बी की दुकान को बोलो कि सलमान खान सिर्फ उसके भाईजान नहीं हैं, हम सभी महिलाओं के भाईजान हैं, हम भी उनको भाईजान मानते हैं। हाँ, बताओ जाकर उस मनहूस बहन को, सड़ियल बहन को कि बंद करे ये नौटंकी। अरे एक बहन अपनी दूसरी बहन के लिए खड़ी नहीं हो सकती? वो कह सकती है हाँ sherlyn chopra, मैं आपके साथ खड़ी हूं, अगर मेरा भाई गुनहगार है तो उसको सजा मिलनी चाहिए। हाँ, आप जांच पड़ताल की मांग कर रहे हो ना, यस, जाओ मांग करो, जांच पड़ताल होनी चाहिए। लेकिन नहीं, वो कह रही है अरे उसकी हिम्मत कैसे हुई, वो पुलिस चौकी कैसे चली गई। हिम्मत पैदा हुई मेरी बहन, मेरी सड़ियल बहन, हिम्मत पैदा हुई, एंड thank God कि हिम्मत पैदा हुई।
वेल, मुंबई पुलिस ने आपको क्या सपोर्ट दिया है अब तक? आपने लाइक कंप्लेन किया है और अभी भी साजिद खान अंदर ही अपना मस्त uh, वो तो गेम खेल ही रहे हैं, तो क्या है इसके ऊपर कुछ मुंबई पुलिस करेंगी या नहीं करेंगी?
देखिए, <clears throat> उनतीस अक्टूबर की रात को तकरीबन आठ बजे के आसपास एक महिला पुलिस अधिकारी ने मेरा बयान लिया और मुझको ये आश्वासन दिया कि बहुत जल्द कानूनी कार्रवाई शुरू होगी। मैं और तमाम पीड़ित महिलाएं, हम सब सी एम सर के ऑफिस के बाहर खड़े होकर निवेदन करेंगे एकनाथ शिंदे सर से कि वो हमें इंसाफ दिलाएं। अब और किसके पास जाएं हम, मुझे नहीं पता। I think C M साहब के पास जाना ही सबसे बेहतर होगा, क्योंकि हमारे uh, राज्य के मुख्य वही हैं।